देश में कुरोना के नई मरीजों के संख्या फिर बढ़ी 24 घंटे में 2,74,000 से ज्यादा नई मरीज 3,874 लोगों की मौत अब तक 18 करोड 70 लाग से ज्यादा लगी वैक्सीन की डोस रापिड अंटिजिन टेस्ट को लेकर ICMR की नई गाइडलाइन सिंटोमाटिक लोगों को घर पर टेस्ट की मंजूरी रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो माना जाएगा कुरोना संत्रमेट रिपोर्ट नेगेटिव तो RT-PCR टेस्ट की सल्मा भारत में एक दिन में सबसे ज्यादा कुरोना टेस्ट का विश्व रिकॉर्ड बना 24 घंटे में 20 लाग से ज्यादा टेस्ट संत्रमन दर गट कर 13.31 फीसी दी हुए कुरोना के हालाद पर आज पिये मोदी 10 राज्यों के मुक्य मंत्री और जिलादिकारियों के साथ संबात करेंगे पश्चिमंगाल की सिये ममता बिनेर जी भी शामिल कुरोना संकत में किसानों को बड़ी रहात प्रधान मंत्री ने हाई लेवल मीटिंग के बाद खाद सबसीडी बढ़ाई डी एपी खाद की बोरी 2400 की जगा 1200 रुपए में मिलेगी मुंबई में कॉंग्रोस ने जगा जगा लगाए पोस्टर पोस्टर पर लिखा है मुदी जी हमारे बच्चों की बैक्सीन विदेश क्यों भेज़ती पीज़ेपी कारे करताओं ने पोस्टर हटाए स्वास्ते मंत्री हर्श्वर्धन देली के सबदर जंग अस्पिताल में नए उक्सिजन प्लांट का जाइज़ा लेने के लिए पहुंशे काहा सेक्रों, डॉक्टर, स्वास्तेकर्मियों और कई पत्रकारों ने कुरोना से जान गवाई सभी को नमन करता हूँ कुरोना से सेना की जंग, थल सेना ध्यक्ष जनरल नर्वने ने कहा हमारे अस्पितालों में ओक्सिजन बैच की तादाद अठार असों से बढ़कर चार हजार की गए दिली में कुरोना की रफतार पर लगी ब्रेक, 24 घंटे में 3846 नए मरीज सामने आए पांच अप्रेल के बाद एक दिन में सामने आने वाली कुरोना मरीजों का सबसे बढ़ा अंक्रा दिली के सीये मर्वन के जिवाल का बढ़ा एलान, दिली में कुरोना की तीस्टी लेहर से ने पटने के लिए बनाई जाएगी स्पेशल टास्क पोर्स, अस्पतालों में ऑक्सुजन और बेट्स की उपलब दिता का ध्यान रखने के लिए टीम का गठन होगा यूपी में प्राइमरी को छोड़ कर बाकी सभी सतर के छात्रों के लिए आज से शुरू ही ऑनलाइन पढ़ाई राज्य में कोरोना आक्तों में कमी और बढ़ते रिकबरी रेट के चलते फैसला देश में कोरोना पर केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन्स जारी की कोरोना से ठीक होने के तीन महीने बाद लगेगी पहली वैक्सीन जिश्वों को स्तनपान कराने वाली मही लाएं भी लगवा सकती है वैक्सीन जून में राज्यों को मिलेगी 10 करोर से ज्यादा वैक्सीन की डोस केंद्री स्वास्ते मंत्राले ने राजियों और केंद्र शास्तित प्रदेशों को पत्र लिख कर कोविद वैक्सीन क्यूप लब्धिता के बारे में जानकारी दी तमिलाडू में 18-44 साल के लोगों का आजसेची का करन शुरू होगा स्वास्ते मंत्री एम सुब्रमनियम के मताबिक टीका करन अभियान में आटो रिक्षा ड्राइवरों को दी जाएगी प्रात्मिक्ता तुनिया भर में आट करोड करोना वैक्सीन की सप्लाई करेगा अमेरिका कहा अपनी ताकत और साथियों के शक्ती के साथ बढ़ाई जाएगी वैक्सीन क्यूप लब्धिता करोड के बनाने के काम में जुटी हुई है, पहले कहा था कि बाकी कमपनियों को वैक्सीन बनाने का लाइसंस दिया जाएगा कुरोना के इलाज पे इस्तेमाल होने वाली सभी जुरूरी दवाओं की आपूर्ती पर सरकार के लिगरानी मनसुक मंडाविया के मताबिक कुरोना के सभी दवाएं अब भारत में उबलाब्द और कोई कमी नहीं है टूल के त्विवाद को लेकर कॉंग्रस के छात्र संगठन NSUI ने राइपुर में बीजेपी प्रिवक्ता संबित पात्रा और रमन सिंग के खिलाफ FIR दर्ज कर आई गलत तरीके से कॉंग्रस के लेटर हेड का इस्तमाल कर जूठी बातें पहलाने कारों दिली सरकार ने अस्पतालों में M4-Terson B injection के निगरानी और वितरन के लिए बनाई 4 सदसिये विशेशरगे समिती इस दवा का इस्तिमाल ब्लाक फंगस के इलाज में किया जाता है महराश्रों में ब्लाक फंगस से अब तक 90 कुरोना मरीजों की मौट 1500 से ज्यादा संक्रमितों का इलाज चल रहा है राजस्तान की गेलोट सरकार ने ब्लाक फंगस को महमारी घोशुद किया राजी में सामने आचुके हैं सेक्रों केस राजस्तान में ब्लाक फंगस की महमारी घोशुद होते ही जोदपुर के अस्पितालों में बने अलग बॉड जोदपुर रीजिन में 50 से ज्यादा मरीज यूपी की राज़ानी लखनव में भी सामने आई ब्लाक फंगस के मरीज यूपी के मेरच में भी ब्लाक फंगस का कहर अस्पितालों में भरती हैं 42 मरीज, 3 मरीज़ों के हुई मौथ, डॉक्टरों ने लोगों से साभधान रहने की अपील की अलिगर में ब्लाक फंगस के मरीज़ों के मिलने से हरकम, दीन दयाल उपाध है इससे उप्टिकित साले और एक निजी अस्पिताल में दो मरीज मिले कानपिर में ब्लाक फंगस के मामले तेजी से बढ़ने की कारें अंटी फंगल इंजेक्शन की किलना तो लोगों को दवाओं की काला बाजारी क्या शंका उत्राखंड के पित्थोरागड में ब्लाक फंगस के पहले अमामले सामने आने से दैश्ट जिलाइस्पाल में भर्ती कुरोणा मरीज में बिलाया लक्षन बड़े अस्पाल में रफर किया गया दॉक्टर पद्मिश्रिवास्तर के मताबिक देली के एम्स में ब्लाक फंगस के सौसे ज्यादा मरीज एडमिट हैं जजर एम्स में भी बनाए गए हैं अलग वोड पत्ना में ब्लाक फंगस के मरीजों के लिए आईजी आई, एम्स और एम्स में विशेश सेंटर बनाए गए बिहार में भी कहीं कोरोना मरीज हुए हैं काले कफून के शिकार बिहार के नेतर प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने पत्ना के अपने सरकारी आवास पर एक पोलो रोज में तयार किया कूबिद अस्पताल सरकार से टेक ओवर करनी की अपील की बिहार से बीजीपी के सांसत सुशील मोधी ने ट्वीट कर साधा निशाना लिखा राबरी देवी के दस फ्लैट हैं कांती देवी से गिफ्ट में मिले दो मंजिला मकान में तेजस्वी ने क्यों नहीं खोला अस्पताल सुशीर मोधी ने अपने ट्वीट में तेजस्वी की बेहनों का नाम लिया तो लालो यादफ की डॉक्टर बेटी रोहिनी आचारे निकी गालियों की बोचार बोली मूद थूर देंगे जेटियू ने विहार में विपक्ष की नेता तेजस्वी यादफ पर साधा निशाना ट्विटर वबवा और लापता गज का नायव बताया लालो यादफ के परिवार को ट्विटर फैमिली बताते हुए कुरोना काल के ट्वीट का लेखा जोखा पेश किया तेजस्वी यादफ पर विहार के पूर्फ सीएम जीतन राम मांजी ने भी साधा निशाना सरकारी आवास को कोविट अस्पिताल बिनाने को लेकर बोले अब डॉक्टर भी लाईए सरकार क्यों दे तिली हाई कोट में कोरोना से जुड़े मामलों पर आज भी सुनवाई जारी कोट ने कल कहा था तीसरी लेहर आने का इंतजार नहीं करें सरकार सबको जल्दी लगे ठीका तिली में ऑक्सिजन कंसिंट्रेटर खाला बाजारी क्या रूपी नवनीत कालवरा की आज साकेत कोट में होगी पेशी तीन दिन की रिमांट खत्म हो रही है यूपी में स्वास्ति सुविधाओं का बुरा हाल इटावा की ताखा ब्लॉक में 6 करोड रुपए की लागत से बने समदाइक स्वास्ति केंद्र में पढ़ा है ताला पांच बचते ही गायब हो जाते हैं डॉक्टर फार्मेसिस्ट और बॉर्ट बॉय के भरोसे होता है मरीजों का इलाज विहार के सहर सजले में खंधर बना सौर बाजार का उप स्वास्ति केंद्र वर्शों से लटका है ताला लोग रखते हैं भूसंग गुबर विहार के धरबंगा मेरिकल कॉलिज में ऑक्सिजिन की कमी के चलते ही कुरोना पीड़ित महिला ने तरप तरप कर तोड़ा दा मस्पताल परशासिन ने नहीं सुनी परी जनों की वुखार बेटी न किया वीजियो वारत विहार के सुपॉल से अमांधिय घटना की तस्वीर आई सामने अम्बिलेंस की जगा ओटो से भेजे जाते हैं मरीज कमपाउंडर की जगा सुरक्षा गार लगाते हैं स्टेच बिहार में सिवान के मेरवा से शर्म सार करने वाली तस्वीर आई सामने बार-बार फोन करने के बाद भी नहीं मिली आम्बिलेंस तो पिता को इलाज के लिए ठेले पर लेकर निकला बीता बिहार के स्वास्ते मंत्री मंगल पांधे के ग्रिह जिले की घटना MP की निवारी में देवी मा को जल चड़ाकर कोरोना बगाने निकले सेक्रों लोग बिना मास के सोशल डिस्टेंसी की धजिया उडाते दिखे MP की आगर मालवा में कोरोना की प्रकोप से ने पटने के लिए विश्पु हिंदू परिश्द को शुद्धी करन का सहारा विश्पी और बजरंग दल की कारेकरता हाथों में हवन कुंड और मंत्रों का जाप करते दिखे MP की शामली में कोरोना पर काबू के लिए कैराना कोतवाली में पुलिस दवालों ने कराया यंग्य और हवन तीन दिन तक चली पूजा मंद्रिप्रदेश के छतरपूर की कहें गाउं में कुरोना वाक्सीन को लेकर फेली अफवा वाक्सीन से जलन का दावा कर टीका लगवाने से इंकार कर रहे हैं रोग पंजाब के जालंदर में आम्बुलेंस तवाले की अमानविय करतूद पैसे ना होने पर मरीज को आधी रात बीच सड़क पर उतार कर चलता बना करोना संकर में देवदूद बनी सेना जमो किश्मीर के राज़णी में घरीबों को बात रही है मुफ्त खाना कोरूना मरीजों के परिजनों का भी रख रहे है खयाल तिमु कश्मीर के रामबन के गाउं में शुरू हुआ ठीका लगाने का लग्श ताउते का कहर खत्म होते ही एक और चक्रबाती तूफान का खत्रा 22 मई को बंगाल की खाड़ी में उठेगा ये चक्रबाती तूफान 26 को बंगाल से तक्राएगा पेट्रोलिय मंत्राली ने तूफान में जहाजों के फस्ते की जांच के लिए उच तरे कमिटी का गठन किया बार्ज P305 सागर भूशन और सपोर्ट स्टेशन तीन के फस्ने पर एक महीले में आएगी रिपोर्ट सेना के पुताबिक मुंबई के समंदर में बार्ज P305 के डूबने से अब तक 37 कर्मचारियों की मौत अर तिस लोगा भी लापता 186 लोगों को सुरक्षित निकाला गया जिमिदार कंपनी के अधिकारी सवालों से भाग मुंबई के समंदर में बार्ज पुर्फर से लोगों को जान पर खेल करना सेना ने बचाया सामने आई INS कुलकाता की रेस्क्यू ऑपरेशन की तस्विए ABP News का बड़ा खुलास है वो मई में डूबे जहाज बार्ज P-305 के कैप्टेन पर गंभी रारोब बचायेगर लोगों के मताबे कैप्टेन ने कहा था बार्ज नहीं डूबेगा और खुद बोट लेकर चला गया सेना के मताबे गुजराच से सटे समंदर में भी रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा सागर भूशन और सपोर्ट स्टेशन तीम को ONGC के जहाज की मदद से पिपाफ पोर्ट लाया जा रहा है मुंबई वे ताउते तुफान के जाने के बाद समुदर से निकला कहीं टन कच्रा इससे पहले 2018 के हाई टाइट के बाद अकेले मरीन ड्राइफ पर ही 9 टन कच्रा समुदर से बाहार निकला था ताउते तुफान से प्रभावत गुज्रात को एक हजार करोड का राहत पैकेश मतकों के परिजनों को मिलेंगे दो-दो लाग प्रधान मत्री मोधी के हवाई सर्वेक्शन के बाद एलाद महराश्र के पूर्व सीम प्रित्फिराज चोवान ने पीम मोधी पर लगाया बेदभाव करने कारूप पुछा ताउते तुफान से पांच राज्यों में नुक्सान हुआ तो प्रधान मत्री ने सिर्फ गुज्रात का दौर अप्यूं किया गुज्रात में ताउते तुफान के चलते अब तक 45 लोगों की मौत अमरेली में सबसे ज़्यादा 15 लोगों ने गवाई जान दो-दोलाग कम वावजा गुज्रात में 4,000 से ज़्यादा गाउं में बत्ती गुल गुज्रात की सीमविजी रुपायनी की मताविक तुफान से प्रदेश में 16,500 कच्चे मकानों को नुकसान पहुंच रा, 40,000 से ज्यादा पेड़ भी उखड़े एमिदाबाद में तुफान ताउते के चलते, पांच मंजिला इमारत के रही किसी के हताहत होने की खबर नहीं, इमारत को पहली ही खाली करा लिया गया था गुजरात में तबाही मचाने के बाद राजस्थान पहुंचा, ताउते तुफान, कहीं जगह भारी बारिश, उदेपुर, जोदपुर में, SDRF की टीमों ने संभाला मोचा, दिल्ली NCR में भी बारिश पुर्वी राजस्थान और आसपास के इलाखों के उपर बना डिप्रेशन अब कमजोर हुआ, मौसम विभा के मुताविक सीकर समेथ कहीं इलाखों में हुई भारी बारिश ताउते के असर से देली NCR में मई महीने की बारिश ने तोड़ा रिकॉर्ड देली में 60 मिलिमीटर बारिश, 1976 के बाद मैं महीने में इतना बरस दे बादर चक्रबाद ताउते का असर देली में 1951 के बाद बुदवार को मई महीने का सबसे कम तापमान दर्ज किया गया पारा लुड़क कर 23.8 डिगरी पर कहुँचा देली के प्रलाग कुर इलाखे में बारिश की वज़े से कई फीट पानी भरा बारिश के पानी में गाडियां भी फसी देली के दोलक हुआ आईटियो और भेरफ मंदिर मार्च समेथ कई इलाकों में बारिश का पानी भरा आज भी देली में बारिश का लग दिली में बारिश के बाद दुरगटना की तस्वीर है आई बीती रात दिली के नजब गड़ में ट्रक गड़े में गर गया दिली से सटे गाज़ेबाद में भारी बारिश की वज़े से कहीं सडकें डूबी बार जैसे हला यूपी के शामली में बारिश के चलते मकान की छदगिरी एक महिला और उसके तीन बच्चों की मौत परिवार के बाकी छे लोग जख्मी हुए हिमाशल प्रदेश के किर्नौर के चिटकुल गाउ में हुई बर्फबारी बिजली पानी प्रभावित हिमाशल के अन्य इलाखों में बारिश मौसम भारवे 24 घंटे का ओरेंज अलर्ट जारी किया श्रीन ने भारत में ताउती तुफान से हुई मौतो पर दुख जताया कहा जिन्हों ने अपनों को खोया उनके प्रती गहरी संवेद्दा केरल में LDF सरकार का आज शपत ग्रहिंट समारो पूर्व स्वासे मंतरी के के शयल जाको नए मंतरी मंदल में शामिल नहीं करने पर विवाद अर्जेंटीजा में प्र बढ़ा को करोना का संक्रमार ने एक दिन में 35,000 से ज्याद़ केसा है सामने 745 लोको की मौत जबकि करीब 20 फीसेदी लोगों को लग चुकी है वैक्सीन की एक डूस इस्राइल के सदिरोइट शेहर में हमास सिदागे पांच रॉकेट इस्राइल के मताबिक घरो और वाहनों को हुआ भारी नुकसान जॉर्डन में इस्राइल के खिलाफ गुर्सवारों प्रदर्शन के आफ फिलिस्तीन और जॉर्डन के जंडों के साथ मार्च कि अब भारी चलते एक रहां भड़न के जंडों के साथ माँक्णा भारी नुकसान कि अब आड़न के खिलए चिल्पके और जॉक you कि अब एक वार्टन हो ह वार कि एक 15 1 dating वार्टन के लिएम एक 15 3